सो, जब भी आपको अपने घुटनों के अंदर, कोहनियों के अंदर दर्द का सामना करना पड़ता है तो आपको अक्सर बोला जाता है कि आपकी हड्डियां कमजोर हो चुकी हैं या फिर आपके शरीर के अंदर Calcium ki kami हो चुकी है। आज आपको ये Physio wala doctor बताएगा ऐसी पांच चीजें जिससे आप अपने बॉडी के अंदर Calcium को भी पूरा रख पाओगे और अपनी हड्डियों को मजबूत भी रख पाओगे। तो सबसे पहले जब भी हम Calcium की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में एक चीज हमेशा स्ट्राइक करती है, वो है दूध, यानी कि दूध से हमें Calcium मिलता है। लेकिन उन लोगों को क्या, जिन लोगों को दूध पसंद नहीं है, जिन लोगों को दूध एलर्जी करता है या जिन लोगों को लैक्टोज की इंटॉलरेंस रहती है, उन लोगों के लिए सबसे बेस्ट चीज होती है मोरिंगा, या जिसे हम सहजन भी बोलते हैं। इसके आधे चम्मच जो पाउडर है, अगर उसको आप पानी के अंदर घोल कर पीते हो तो इसके अंदर कम से कम दो गिलास दूध जितना Calcium आपको मिल जाता है। नंबर टू, अब आप Calcium भी खा रहे हो, कई बार आप बाहर से सप्लीमेंट भी लेते हो, उसके बाद भी जब आप रिपोर्ट कराते हो तो उसके अंदर आपका Calcium हमेशा ही लो आता है। अब आपको कभी समझ में नहीं आता कि आपके शरीर के अंदर ये Calcium कम क्यों है, हालांकि आप मेडिसिन भी ले रहे हो और जिन चीजों से Calcium मिलता है वो आप वो भी खा रहे हो। ये होता है हमारे विटामिन डी की कमी की वजह से। आपको विटामिन डी का टेस्ट जरूर करवाना चाहिए क्योंकि विटामिन डी हमारे शरीर के अंदर Calcium का सिंथेसाइज करता है। अगर विटामिन डी हमारे शरीर के अंदर कम होगा तो Calcium आपका पचेगा नहीं, आप कितना भी बाहर से सप्लीमेंट ले लो वो आपके शरीर को नहीं लगने वाला। नंबर थ्री, कि सर हम सप्लीमेंट भी ले रहे हैं, हमारा विटामिन डी थ्री भी पूरा है, फिर भी हमारे शरीर के अंदर कमजोरी रहती है, हमारे जॉइंट्स पेन करते रहते हैं और हमारे शरीर के अंदर हमेशा कुछ ना कुछ वीकनेस बनी रहती है। ये कमजोरी हो सकती है आपकी विटामिन बी बारह या एल्ब्यूमिन की कमी की वजह से। विटामिन बी ट्वेल्व एक एसेंशियल प्रोटीन है, एल्ब्यूमिन भी एक एसेंशियल प्रोटीन है जो हमारे शरीर के अंदर हीलिंग को रिप्रेजेंट करते हैं और साथ में ताकत को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर ये दोनों ही हमारे शरीर के अंदर कम होंगे, आपके शरीर की हीलिंग कम होगी। अगर आपकी जॉइंट आपस के अंदर रगड़ खा रहे हैं, अगर उसके अंदर हीलिंग नहीं होगी तो आपके जॉइंट हमेशा आपको पेन देते रहेंगे। तो इस वजह से इन दोनों का टेस्ट कराना भी जरूरी है और इन दोनों के लिए प्रॉपर डाइट का लेना या प्रॉपर सप्लीमेंट या मेडिसिन का लेना भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। नंबर फोर, आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि आपकी जो हड्डियां हैं, उनकी जो एंड प्लेट है या जॉइंट्स हैं, उनके जो लास्ट वाले हिस्से हैं वो थोड़े चपटे हो जाते हैं या उनके साइड के अंदर कॉर्नर्स निकलने शुरू हो जाते हैं। जैसे हम बोलते हैं कि आपकी हड्डी बढ़ चुकी है या हड्डी की एक्स्ट्रा ग्रोथ हो चुकी है। अब ऐसा क्यों होता है? ये होता है जब आपकी हड्डियों के ऊपर एक्स्ट्रा वजन पड़ना शुरू हो जाता है। इसका एक ही कारण है, वो कारण है आपकी मसल वीकनेस। और इसके सोल्यूशन की बात करें वो है आपकी मसल की स्ट्रेंथनिंग, यानी कि आपको अपनी स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस की जरूरत होती है। अगर आपकी मसल कमजोर होगी तो आपका सारा का सारा वेट डायरेक्ट Bone के ऊपर पड़ता है और आपका कार्टिलेज डैमेज होने शुरू हो जाता है। और कार्टिलेज डैमेज होने के बाद वो जॉइंट के ऊपर सारा प्रेशर आता है, जिसके बाद धीरे धीरे जो आपके जॉइंट्स की एंड प्लेट्स हैं उनकी शेप चेंज होनी शुरू हो जाती है और आपके जॉइंट्स शेप चेंज करना शुरू कर देते हैं। नंबर फाइव, कुछ लोगों ने यह भी महसूस किया है कि उनकी जो हड्डियां हैं वो बार-बार थोड़ा सा भी एंकल मुड़ जाता है उसके अंदर उनका फ्रैक्चर हो जाता है या उनकी हड्डियां टूट जाती हैं।
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपकी जो हड्डियां हैं उसके अंदर जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। फ्लेक्सिबिलिटी सिर्फ हमारी मसल में नहीं होती बल्कि आपकी हड्डियों के अंदर भी फ्लेक्सिबिलिटी होती है। हालांकि इतनी ज़्यादा नहीं होती लेकिन उसके अंदर भी टेंसाइल होता है जो आपके वेट को बेयर करता है। लेकिन अगर आप अपनी बॉडी को प्रॉपर तरीके से न्यूट्रिशन नहीं देते हो, उसे प्रॉपर तरीके से फ्लेक्सिबल नहीं रखते हो, तो उसकी वजह से जो आपकी हड्डियां हैं वो सूखना शुरू हो जाती हैं, सूखे पापड़ की तरह बन जाती हैं, जिस वजह से कभी भी अगर आप एक्स्ट्रा वेट डालते हो तो आपकी हड्डियां हमेशा फ्रैक्चर होती हैं। अगर आपने अपनी हड्डियों की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाना है तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है, जैसे कि हमेशा ही हरी पत्तेदार सब्जियों का आपको सेवन करना है, कम पका हुआ आपने खाना खाना है, और अगर आपको उबला हुआ खाना मिले वो तो आपकी हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर है। लेकिन जो फ्राई चीज़ें हैं या फिर जो ब्रेवरेजेस हैं जिनके अंदर काफ़ी ज़्यादा मीठा होता है, ऐसी चीज़ों से आपको अवॉइड करना है या ऐसी चीज़ों से आपको दूर रहना है। ये पांच चीज़ें अगर आप करते हो तो आपकी हड्डियों की मजबूती भी बरकरार रहेगी, हड्डियों की फ्लेक्सिबिलिटी भी बरकरार रहेगी और आपकी हड्डियों के अंदर Calcium भी हमेशा बना रहेगा। सो आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।